Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस video में हम जानेंगे कि kotak mahindra bank के credit card को हम kotak mahindra bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें ओपन करना होगा kotak mahindra bank का मोबाइल बैंकिंग ऐप। तो चलिए मैं इस ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ऐप ओपन होने के बाद आपको इस ऐप में लॉगिन होना होता है। तो लॉगिन होने के लिए चाहे तो हम पिन या फिर फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी हम प्रेफर करते हैं वैसे हम जो है लॉगिन कर सकते हैं। तो इस पार्ट को मैं स्किप करना चाहूँगा, डायरेक्टली लॉगिन होता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आपको करना क्या होता है। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको आना होता है credit card का सेक्शन पे, जो कि आपको नीचे देखने को मिलता है credit card का एक ऑप्शन, तो उस पर आपको टाइप करना होता है। उसके बाद आपको आना होता है credit card सर्विस रिक्वेस्ट पे, तो यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना होता है। उसके बाद आपको आना होता है कार्ड कंट्रोल्स पे, जहाँ से आप अपने credit card को फुली कंट्रोल कर सकते हैं। ऑलरेडी मैं एक video बना चुका हूँ जिसमें आप लोगों को मैंने बताया कि कैसे आप अपने credit card को टेम्परेरीली ब्लॉक या फिर अनब्लॉक कर सकते हैं, तो वो video भी आप देख सकते हैं। ये ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, ये ओपन हो चुका है। तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। ये बेसिक कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे बेसिक कंट्रोल्स दिए गए हैं। काफ़ी सारे यहाँ पे Transaction है जिनको चाहे तो आप Disable या फिर इनेबल कर सकते हैं, जो कि ऑलरेडी सभी के सभी इनेबल्ड हैं। तो इसमें से अगर मैं जिसको भी चाहूँ Disable कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर मुझे Contactless पेमेंट को Disable करना है तो मैं इसको चाहूँ तो यहाँ से Disable कर सकता हूँ। यहाँ पे हमें जो इसको Disable करना है उसके बाद कंफर्म कर देना है। तो इस तरह से कंफर्म पे टाइप करके और उसके बाद कंफर्मेशन के लिए येस पे टाइप कर देना है। अब ये जो Transaction है Contactless पेमेंट वाला, ये Disable हो गया। मैं अपने credit card से Contactless पेमेंट नहीं कर सकता हूँ। फिर से आते हैं बेसिक कंट्रोल्स पे, तो इसमें बहुत सारे अदर Transactions भी हैं जिनको आप चाहें तो Disable कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा से इनेबल कर देता हूँ। तो इस तरह से हम चाहें तो इनेबल भी कर सकते हैं। कंफर्म, उसके बाद फिर से येस पे आपको कर देना है टैप, और ये जो है इनेबल हो गया। तो इस तरह से हम इनेबल या फिर Disable कर सकते हैं, जैसे आप चाहें वैसे कंट्रोल इसको कर सकते हैं। तो ये सारे बेसिक कंट्रोल्स होते हैं जिसमें कई सारे Transaction आते हैं, आप देख सकते हैं। तो जिस भी आपको Transaction की ज़रूरत होती है चाहे तो आप उसको इनेबल या फिर Disable अपने हिसाब से कर सकते हो। और यहाँ पे जो एडवांस कंट्रोल है इसमें आप लिमिट को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन एक बात का आपको ध्यान देना है कि जो आपको क्रेडिट लिमिट मिली है उसको आप एक्सीड नहीं कर सकते, उसको क्रॉस नहीं कर सकते। इसी तरह से जो ATM की लिमिट मतलब कैश विड्रॉल की जो लिमिट है उसको भी आप क्रॉस नहीं कर सकते, एक्सीड नहीं कर सकते हैं। तो इस बात का आपको ज़रूर से ध्यान देना है। तो दोस्तों बस इस video में इतना ही। उम्मीद करता हूँ video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर video आपको पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को शेयर कर दीजिएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।